अस्सलाम वालेकुम dear students, in this video I am going to tell you about the applications of chemicalreactions. पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि chemicalreactions क्या होते हैं, केमिकल चेंज किस तरह से होता है, हम chemicalreactions को इक्वेशंस की फॉर्म में किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, रिएक्टेंट्स क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स क्या होते हैं। अब हम देखते हैं कि बहुत सारे chemicalreactions जो हैं ये हमारे, अ, हम लोग डेली लाइफ में ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, जो, अ, ये खुद ब खुद रिएक्शंस हो रहे हैं हमारे, अ, सराउंडिंग में। हम बहुत सारे chemicalreactions की एप्लीकेशंस को देखते हैं कि किस तरह से इनकी एग्जांपल्स हमें मिलती हैं। <clears throat> नंबर वन हमारे पास जो डेली लाइफ में हम एग्जांपल देखते हैं chemicalreactions की वो है बर्निंग। बर्निंग का मतलब है हवा की मौजूदगी में जलना। हमारे पास तीन चीज़ें हैं, हमारे पास फ्यूल है, हम नेचुरल गैस यूज़ कर सकते हैं, पेट्रोल यूज़ करते हैं और कोल, कोयला, ठीक है। इन तीनों चीज़ों को जब हम हवा की मौजूदगी में जलाएंगे तो आपको पता है हमने पढ़ा था कि इन चीज़ों को जब जलाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी, ठीक है, और साथ ही साथ large amount of heat release होगी। उस हीट को हम यूज़ करेंगे डिफरेंट पर्पस में। जैसे कि अगर हम अपने किचन में देखें, किचन में, किचन में हम natural gas, methane gas use करते हैं, ठीक है, उसको हम <clears throat> ऑक्सीजन की मौजूदगी में जला रहे हैं, जलाते हैं तो क्या होता है, जलाने से क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होती है। उस हीट को जो हम क्या है कुकिंग फूड को कुक करने के लिए हम वो उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। इसी तरह इंडस्ट्रीज़ में कोल, कोयला यूज़ किया जाता है और उस कोयले को जला के हीट प्रोड्यूस की जाती है। उस हीट को, ठीक है, उस हीट को हम यूज़ करते हैं वाटर को स्टीम में चेंज करने के लिए। अब याद आपने रखना है कि जो हम लोग, अ, ये हीट यूज़ करते हैं क्या होता है उसका इस्तेमाल के, अ, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर्स, पानी से जहाँ पे वो इलेक्ट्रिक स्टेशंस जहाँ पे पानी से बिजली बनाई जाती है, ठीक है, उसमें पा-, उसमें हमें मेन पर स्टेप क्या करना यूज़ होता है, वाटर को स्टीम में, भाप में चेंज करना होता है, स्टीम को वेपर्स में चेंज करना होता है। तो वेपर में चेंज करने के लिए, स्टीम में चेंज करने के लिए a large amount of energy चाहिए, ठीक है, ठीक है। वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है, कोल की बर्निंग से। हम उस कोल को जलाते हैं तो हमें क्या है मिलती है, बहुत सारी हीट मिलती है और हम उसको यूज़ करते हुए डिफरेंट किस्म की जो है वो हम यूज़ करते हैं। जैसे कि वाटर से, वाटर को हम स्टीम में चेंज करते हैं, इसी तरह हम किचन में कुकिंग पर्पज़ के लिए उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो पेट्रोल है, पेट्रोल को भी हम यूज़ करते हैं ऑटोमोबाइल्स यानी अपनी व्हीकल्स, अपनी गाड़ियों को चलाने के लिए, उस दौरान भी एनर्जी हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है, और गैसेस प्रोड्यूस होती हैं जो कि एग्जॉस्ट कर ली जाती हैं। सेकेंड नंबर पे हम देखें तो हमारे पास है photosynthesis. Photo mean light, synthesis mean produce करना, तैयार करना। प्लांट्स आपको पता है वो अपनी फूड खुद प्रिपेयर करते हैं और उनको दो चीज़ें चाहिए होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर। अब इसको हम देख लेते हैं, सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल और सिक्स वाटर के मॉलिक्यूल, ये जब आपस में रिएक्शन करेंगे, ये दोनों रिएक्टेंट्स हैं, हमेशा ये याद रखना है आपने कि photosynthesis हमेशा सनलाइट की मौजूदगी में होती है और क्लोरोफिल होना चाहिए, ठीक है। प्लांट्स के पास ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल की मौजूदगी में वो सनलाइट को यूज़ करते हुए कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को आपस में केमिकल रिएक्ट करवाते हैं, तो क्या बनता है? ग्लूकोज। उनकी फूड प्रिपेयर होती है। ग्लूकोज का फॉर्मूला है C six H twelve O six और साथ ही ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस होती है जो कि वो रिलीज़ कर देते हैं, ठीक है। अब हमने देख लिया कि photosynthesis भी एक केमिकल रिएक्शन है जिसमें केमिकल चेंज आता है। पहले से मौजूद जो केमिकल्स हैं वो अपने आप को रिएक्शन, अपना रिएक्शन करते हैं, आपस में रिएक्ट करते हैं और नई प्रोडक्ट्स बनाते हैं। इसमें हमने photosynthesis देख ली जिसमें ग्लूकोज बनती है, फूड प्रिपेयर करते हैं प्लांट्स। अब क्वेश्चन ये कि ये जो ऑक्सीजन गैस है वो रिलीज़ कर देते हैं। हमने देख पढ़ा है कि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करेंगे, ग्लूकोज बनाएंगे और ऑक्सीजन रिलीज़ कर देंगे। अब वो ऑक्सीजन कहाँ जाएगी? उस ऑक्सीजन का रोल है ह्यूमंस और एनिमल्स में। अब उसकी एग्जांपल देखते हैं। एग्जांपल नंबर थ्री, respiration. हमें पता है ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स जिसमें हमारे पास है एनिमल्स आ जाते हैं, ठीक है, और ह्यूमन बींग्स आते हैं, वो ऑल द टाइम respiration करते हैं। respiration सांस लेने के अमल को हम कहते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, हम इनहेल करते हैं ऑक्सीजन और अपनी लंग्स से एक्सहेल करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। हम अंदर ऑक्सीजन लेके जाते हैं लंग्स के थ्रू और लंग्स के थ्रू हम कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। इस अमल को हम respiration का नाम देते हैं। अब जो प्लांट्स ने जो ऑक्सीजन रिलीज़ की थी उसी ऑक्सीजन को हम अपनी respiration में यूज़ करेंगे। हम जो फूड खाते हैं, ठीक है, वो ग्लूकोज पर मुश्तमिल होती है, ठीक है। उस ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए। वो ऑक्सीजन हम इनहेल करेंगे। इनहेल करने के बाद वो ऑक्सीजन ग्लूकोज के साथ रिएक्शन करेगी तो दो प्रोडक्ट्स बनेगी। तो first one is carbon dioxide और the second one is the water. वो वाटर हम हमारी बॉडी में स्टोर हो जाएगा डिफरेंट पर्पज़ के लिए, और जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी ये वेस्ट प्रोडक्ट होती है, इसको हम लंग्स के थ्रू क्या कर देते हैं, एक्सहेल कर देते हैं, ठीक है, इन्वायरमेंट में। फिर वही कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट्स यूज़ कर लेंगे respiration में, तो ये साइकिल पूरा चलता रहेगा। तो इसका मतलब ये वो रिएक्शंस हैं जो केमिकली हमारे इन्वायरमेंट के अंदर हो रहे हैं। लास्ट एग्जांपल हम देख लेते हैं, example number four, that is the fermentation. Fermentation क्या होता है? A process during which micro organisms are involve. ऐसे रिएक्शन जिनमें हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लाइक बैक्टीरिया, जिनमें हम बैक्टीरिया को यूज़ करते हुए, ठीक है, कोई भी रिएक्शन करवाते हैं। जैसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में हमारे पास यहाँ पे बैक्टीरिया है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बैक्टीरिया को यूज़ करते हुए कोई भी केमिकल रिएक्शन यूज़ करें, कोई भी केमिकल रिएक्शन करेंगे तो हम ऐसे रिएक्शन को fermentation का नाम देते हैं। इसका मतलब fermentation fermentation कैसे रिएक्शन होते हैं जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करते हैं, ये भी हम लोग अपनी डेली लाइफ में देखते हैं। जैसे मिल्क है हमारे पास, मिल्क से हम योगर्ट बनाते हैं, दही बनाते हैं और बहुत सारी बेकिंग प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो उसके लिए हम यीस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है, ठीक है, इसके, ठीक है, बेसिकली हम उसमें बैक्टीरियाज को यूज़ करें, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब ये है कन्वर्जन ऑफ योग मिल्क इनटू योगर्ट, दूध से ही दही बनाना और बेकिंग प्रोडक्ट्स बनाना, ये बिल्कुल fermentation प्रोसेस है जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सारी थी, थी हमारी detail application of chemicalreactions की।